University के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर। जी हां दोस्तों, अभी अभी न्यू सूचना, न्यू नोटिस जारी हो चुका है 2021-24 के स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों सारी जानकारी आपको लाइव प्रूफ मिलेगा, वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लें। यदि अगर आप इस वीडियो को मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर से देख रहे हो तो फटाफट गूगल ओपन कर लो। दोस्तों गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है magadhuniversity.ac.in। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे लिखकर सर्च, आपके सामने नया विंडो ओपन हो जाएगा। मगध विश्वविद्यालय की तरफ से सारी जानकारी आपको हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर लाइव प्रूफ मिलेगा। जी हाँ, जो भी इंफॉर्मेशन जारी होता है मगध विश्वविद्यालय से रिलेटेड सबसे पहले हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर डाल दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं 2021-24 जितने भी 2021-24 के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, साथ ही साथ 2020-22 के स्टूडेंट्स, जी हाँ 2020-22 के सभी स्टूडेंट्स के लिए भी बड़ी खबर। दोस्तों यूजी यानी अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन यानी यूजी और पीजी के दोनों सेशन के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना जारी किया गया है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वेरिएंट ओमिक्रॉन का लक्षण पूरे बिहार में फैल चुका है, जिसको लेकर काफ़ी लोग संक्रमित हो रहे हैं। आप भी बच कर रहें, मास्क, ग्लव्स, हाथ में सैनिटाइजर का इस्तेमाल जरूर करें, क्योंकि इस चीज़ों का जरूरी है इस्तेमाल करना। जी है दोस्तों, अब यहाँ पर बात करेंगे मगध विश्वविद्यालय एग्जाम फॉर्म को लेकर। जी हाँ, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग को पता होगा कि एग्जाम फॉर्म को लेकर रजिस्ट्रेशन 10 तारीख तक जो है अवेलेबल रखा गया था। रजिस्ट्रेशन यानी जिन छात्रों का रजिस्ट्रेशन छूटा हुआ था और रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन भरा जा रहा था, आप लोगों को मालूम होगा, इसके लिए मैंने पहले भी जानकारी दे चुका हूं, ठीक है। लेकिन अब रजिस्ट्रेशन का डेट कंप्लीट यानी खत्म हो चुका है। अब यहां पर दोस्तों बात है एग्जाम फॉर्म का, ठीक है। एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा सभी स्टूडेंट्स का। ध्यान से सुने दोस्तों, एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा। अब दोस्तों एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में कैसे भरा जाएगा, किस वेबसाइट पर भरा जाएगा, फॉर्म भरने के बाद क्या करना होगा, रसीद कहाँ जमा करना होगा, पैसा कहाँ शुल्क जमा करना होगा, सारी जानकारी आपको देंगे इस वीडियो में, ठीक है। डाउट पूरा क्लियर करेंगे, इस वीडियो को पूरा ध्यान से रखें, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स डाउट मतलब अपना बता रहे थे कि सर मुझे पता ही नहीं है एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन भरने के बाद आगे क्या क्या प्रोसेसिंग होता है, कैसे होता है, कुछ पता नहीं चल रहा है, सर थोड़ा सा बताइए। दोस्तों आज की इस वीडियो में सारी जानकारी मिलेगा। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि एग्जाम फॉर्म किस वेबसाइट पर भरा जाएगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेबसाइट का नेम है magadhuniversity.in, ठीक है। ध्यान से नोट कर लीजिए, magadhuniversity.in पर आपका एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इस वेबसाइट पर आने के बाद मैं शुरू से बता रहा हूँ दोस्तों, ध्यान से सुने, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, ठीक है। इसी वेबसाइट पर आप लोगों का एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा और यहीं पर आप लोगों का जो है नोटिस जारी होगा, ठीक है। इसी पर आप लोगों को क्लिक कर कर और ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म भरना है। जब शुरू होगा तो मैं आपको लाइव प्रूफ एक विद्यार्थी का भरकर दिखा दूंगा, ठीक ना। अब ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म भरने के बाद आगे की प्रोसेसिंग जान लीजिए। दोस्तों सभी डॉक्यूमेंट को आपको लेकर जाना है कॉलेज में। जी हाँ, एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन भरने के बाद सभी डॉक्यूमेंट को आपको कॉलेज में लेकर जाना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट को कॉलेज में ले जाकर आपको कॉलेज में वेरीफाई करवाना होगा सभी डॉक्यूमेंट को। ध्यान रखें, जब तक आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं करवाएंगे तब तक एग्जाम फॉर्म एक्सेप्टेड नहीं माना जाएगा। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट को ले जाकर कॉलेज में वेरीफाई करवाना है, उसके बाद आपको जो उसका शुल्क है ऑनलाइन मोड में अगर पेमेंट जमा होता है तो उसका रसीद भी आपको डॉक्यूमेंट के साथ जमा करना होगा कॉलेज में, ठीक है। अगर मान लीजिए ऑनलाइन पेमेंट नहीं होता है तो एग्जाम फॉर्म के साथ जो है आप लोगों को कॉलेज में ही पैसा जमा करना होगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें सभी स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर वही कार्य 20-22 के स्टूडेंट्स को भी करना है, जो पीजी फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं 20-22 के, उनको भी यही काम करना है। एग्जाम फॉर्म भरने के बाद ऑनलाइन खुद से मोबाइल अपने मतलब सारे डॉक्यूमेंट को ले जाकर कॉलेज में जमा करना होगा, ठीक है। यही काम 20-22 के स्टूडेंट्स को भी करना होगा। ओके, अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं एडमिट कार्ड और एग्जाम फॉर्म। एग्जाम फॉर्म आखिर शुरू कब से होगा? लगातार स्टूडेंट्स के मन में यही क्वेश्चन आ रहे होंगे कि सर एग्जाम फॉर्म शुरू कब से होगा, ये बता दीजिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों एग्जाम फॉर्म की बात करें तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एग्जाम फॉर्म आप लोगों का ऑनलाइन मोड में इसी महीने लास्ट वीक में शुरू होने की पूरी पूरी संभावना बताई जा रही है, ठीक है। इस महीने के लास्ट वीक में नहीं तो फरवरी में आप लोगों का एग्जाम फॉर्म शुरू हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, संभावना है इस महीने के लास्ट वीक तक, ठीक ना, या आप लोगों का 28 या 29 तारीख तक। ये नहीं तो अगर 28-29 तारीख को नहीं शुरू होगा, मान लीजिए वेरिएंट ओमिक्रॉन का लक्षण चल रहा है, संक्रमित काफ़ी लोग हो रहे हैं, जिसको लेकर राज्य सरकार कई सारी तकनीकें नई गाइडलाइन जारी कर रहा है। मान लीजिए अगर इस महीने नहीं हुआ एग्जाम फॉर्म तो अगले महीने तो फाइनली आपका एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन मोड में शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगले महीने यानी 5 या 6 तारीख को, 5 या 6 फरवरी को आप लोगों का ऑनलाइन मोड में शुरू हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं, एग्जाम फॉर्म तो ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा, उसके बाद परीक्षा उसके 1 से 1.25 महीने के अंदर में ही शुरू हो जाएगा, यानी परीक्षा जो है, परीक्षा का रूटीन जो है 15-20 दिन के बाद जो है जारी कर दिया जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट सूचना है दोस्तों, वीडियो को अपने निजी फ्रेंड दोस्तों को शेयर करें और लाइक नहीं किए तो लाइक भी करें, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए सब्सक्राइब करके, आने वाली सभी जुड़ी जानकारी अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहेगा सबसे पहले। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे न्यू टॉपिक के साथ। यह वीडियो कैसी रही कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हाँ, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ जाइएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, हर छोटी सी बड़ी अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। चलिए धन्यवाद, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय वंदे मातरम।